हाई फ्रेंज मेरा नाम पुनीत नागपाल है मैं एक certified financial planner हूँ नागपाल इंवेस्टमेंट यूट्यूब चैनल में आपका स्वाधत है फ्रेंज आज की इस वीडियो में मैं आपको post office के जो current rate of interest चल रहे हैं उनके बारे में बताऊंगे स्क्रीन पर मैंने सभी post office की schemes के rate of interest दे दिये हैं मैं एक एक करके आपको बता भी देता हूँ जो savings account होता है post office का उसमें 4% rate of interest है जो recurring deposit जिसको id account कहते हैं जिसमें हम per month deposit करते हैं 5 years का वो account होता है minimum और maximum आप 10 years से चल तक चला सकते हैं उसका rate of interest है 5.8 और इसमें जो compounding है वो quarterly है याई हर 3-3 मैने में हमारा interest rate compound होता है और जो time deposit account है एक साल, दो साल और तीन साल का इसमें 5.5% का rate of interest है compounding quarterly और इसमें जो हमें interest मिलता है वो yearly basis पे मिलता है time deposit में और जो 5 साल का time deposit account है उसका rate of interest काफी अच्छा है 6.7 है और compounding quarterly है इसमें friends मैं बता दूँ आपको tax benefit भी मिलता है 5 years के time deposit account पे friends मैं आपको बताना चाहता हूं कि हमारे इस channel पे मैंने time deposit account की full flash video भी बनाई हुई है मैं i button में उसका link दे दूँगा और video के end में भी आपको उसका link मिल जाएगा आप उसको भी देख सकते हैं अगर पूरा आप time deposit को समझना चाहते हैं तो friends अब चलते हैं MIS account monthly income scheme इसमें 6.6% का rate of interest है इसमें monthly हमें income मिलती है one time deposit करना होता है अब senior citizens saving scheme के बारे में बात करें तो यह बहुती popular account है इसमें 7.4% का rate of interest है इसमें भी हमें tax rebate मिल जाता है 15 years का जो PPF account होता है public provident fund इसमें rate of interest 7.1% है NSC national saving certificates में भी rate of interest 6.8% है compounding yearly इसमें भी आपको tax benefit मिलता है tax rebate मिलता है KVP जो होते हैं किसान विकास पत्र जिसमें पैसा हमारा डबल हो जाता है उसमें rate of interest है 6.9% compounding yearly और जो सुकन्या समरिदी account है जो छोटे बच्चो especially girl child के लिए हो government का account है उसमें rate of interest है 7.6% compounding yearly Friends, सुकन्या समरिदी पे भी मैंने एक वीडियो बनाई हुई है उसका भी link में i button और वीडियो के end में आपको दे दूँगा आप उसको भी देख सकते हैं Friends, ये इसी 3 महिने का rate of interest जो government ने सेम रखा ये काफी अच्छा government का decision रहा है मेरे इसाब से क्योंकि हर जगह rate of interest बहुत कम हो गए है तो आप इसका benefit जरूर लीजिए आपको किसी भी scheme से related कोई भी question हो तो आप मुझे comment box में comment करके बताईए मैं आपको उसका उसके बारे में जरूर बताऊंगा Friends, आज के लिए बस इतना ही आप इस video को like जरूर करें और हमारा channel भी subscribe कर ले अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, thank you so much, goodbye